महिश क्लाम दिन खार और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स मुम्रा काउसा में लगातार क्रोना संक्रिमित मरीजों की संख्या बढ़ते ही जा रही है ऐसे में अब क्रोना मरीजों के इलाज के लिए इस्टेडियम में जो हॉल बने हैं उसमें मरीजों के लिए बेड़े रहेंगे और जो कमरे हैं उसमें डॉक्टर नर्स दवाईयां रखने के लिए उपयोग किये जाएंगे आपको बता दे कि इसी तरह से मनपा के कस्पताल एमेम वली इस्टेडियम से बिलकुल लग कर आधा अधूरा बनकर खंडहर पड़ा हुआ है लेकिन उसे इस्तेमाल में नहीं लिया जा रहा है जिस तरह से मुम्बरा कौसा में संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ रही है उसको देखते हुए कलबा मुम्बरा के आमदार कैमिनिट मंतरी जेतेजर रवाड ने मनपा कमिसनर विजै सिंगल से इस पर चर्चा की और इस्टेडियम में ही एसिम्टोमेटिक पॉजिटिव मरीजों का इलाज किया जाएगा एसिम्टोमेटिक पॉजिटिव मरीज वो होते हैं जो पॉजिटिव होने ते हुए भी उनके अंदर लक्षर दिखाई नहीं देते हैं हलाकि स्टेडियम में 200 से 200 तक के बेट का अस्पताल लेकिन इसमें सहयोग नियोन अस्पताल कर रहा ह ये जानकारी मनपा के लिपोटी कमिशनर मनीश जोसी और मुम्रा परभाग समीती की अध्यक्ष अश्रील राउत ने दी हैं इस मौके पर मनपा के कारेकारी अभियंता धरेंज गोसावी और नगर सिवक शानु पठान, जफर नुमानी, रहान पीतलवला, राजु अंसारी और ऐसे कई और नगर से वक्त महां मवजूद थे, कोविड-90 के लिए स्टेडियम को अस्पताल में बदला जा रहा है और सिर्फ इस अस्पताल में कोविड-90 के मरीजों का ही इलाज होगा और मरीजों के इलाज के लिए मिनिमाम चार्ज भी लिये जाएंगे, सुनिए डि इसका मतलब पॉजिटिव हैं लेकिन वो सिम्टम्स दिखानी रहे तो कली इस संदर में हमारे सानी कामदार रसेस महारश्ट्रा राज्य के मंत्री मानिनिया अवाड साब उनकी और उनरेबल मुनिस्टिपल कमिश्णर सिंगल साब की इस मामल में बातचीत हुई और उस बातचीत का नतीजा ऐसा हुआ कि ऐसा डिसाइड हुआ है कि हमारे मुम्रा के लिए हमारे मुम्रा में एक कोविट केर सेंटर हमें खोलना यह जो कोविट केर सेंटर है और यह जो सेंटर है पॉजिटिव पेशेंट्स जो की एस्म्टुमाटिक जो सिंटर्स दिखा नहीं रहें इसलिए आज मुम्रा प्रभाग समीति की हमारी अध्यक्षा राउत मैडम सीनियर नगर सेवक शानू जफर भाई राजो अंसारी हमारे दोस्त और शमीम भाई जिन्होंने इस पूरे होस्पिटल के ले काफी पाठ पूरावा किया वो यहाँ आएवे हैं और आज प्रशासन की तरफ से मैं ऐसे चाहूंगा कि इसकी जो घोशना है वो हमारे मुम्रा प्रभाग समीति की अध्यक्षा राउत मैडम वो करे तो ठीक रहेगा उसके पहले मैं आप कोई बताना चाहता हूं कि मानिने मंत्री महोदे के इंटर्वेंशन की वज़े से यह जो कोविट केर सेंटर है यह पूरा तो टी एमसी खड़ा करेगी इसमें सारी सुविधाइन टी एमसी देगी लेकिन इस कोविट केर सेंटर का जो अपरेशनल पार्ट है वो नियॉन होस्पिटल कर रहा है अगें वी शुट थैंक अउनरेबल मिनिस्टर फॉर दिस नियॉन होस्पिटल यह फ्री अफ कॉस्ट करेगा यह काम इस एन एक्सेलेंट एक्सामपल ऑफ पॉब्लिक प्राइवेट पार्टनर्शिप और यह कोविट केर सेंटर मिनिमम रेट्स पे हमारे मुम्रावासियों को उपलब्द होगा जब मैं मिनिममम कूलता हूं तो देल भी डियेली मिनिममम तो मैं चाहूंगा कि हमारे अध्यक्शामाडम इस चीज की फाइनल गोश्चना करते हैं आज मैं आप सुरुलोगो के महत्समेम से मुम्रावासियों से कहना चाते हूं कि सबसे पहले तो हम लोग जीतें रावाड साहब का तहय दिल से शुक्री आदा करते हैं क्योंकि उन्होंने इतनी बीमारी के हालत में भी आज उन्हें मतलब थोड़ा अलहम दुलिल्ला जरा आराम लगा है तो इतना होने के बावजूद भी आज हमारी फिकर कर रहे हैं और सभी नगर से वख हम एक साथ उनके पास गहे थे और उनसे फोन पे बात भी की हमने उसके बात में उन्होंने कमिशनर से बात करके खास करके मुमरा में जो कालसेक और हॉस्पिटल है यहाँ पर जो यह नोग उसको ओफपर नहीं कर पास बहुत हो थाना दो के पहे believing जो है को विद 12 करता दुर्ट है सारे कर दो टाजा तरी खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें